अब ये जो आप की देख पा रहे होगे, अभी ये वाली की है jupiter zx नई B S six F I smart X connect वाली का। इसमें आपको मल्टीपल कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे। स्मार्ट एक्स कनेक्ट की बैजिंग आपको स्टार्टिंग में ही देखने को मिल जाएगी। jupiter zx लिखा हुआ आएगा क्रोम में और क्रोम के साथ यहाँ पे फिनिशिंग भी आपको देखने को मिल जाती है। तो आज की इस वीडियो में डिटेल बैकग्राउंड रिव्यू करेंगे कि इस स्कूटर में आपको क्या कुछ नया मिलने वाला है और इसकी प्राइसिंग वगैरह कितनी होने वाली है। सबसे पहले यार की को इंसर्ट करते हैं। तो की को इंसर्ट करते ही सबसे पहले तो आप ये देखोगे इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पूरा डिजिटल में आपको मिलता है और यहाँ पे आपको एलईडी में हेडलैम्प ऑफर किए जाते हैं। इंडिकेटर आपको बल्ब वाले ही मिलेंगे भाई, क्योंकि बल्ब के साथ ही आता है। बाकी यहाँ से पावर स्टार्ट करोगे और पावर स्टार्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका जो विजिबिलिटी है हेडलैम्प की वो कैसी आपको मिलने वाली है। तो जैसे ही आप पावर स्टार्ट करोगे तो कुछ इस टाइप से विजिबिलिटी आपको नजर आने वाली है और एलईडी वाला यहाँ पे सेटअप दिया गया है, तो यार विजिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी आपको मिलने वाली है। ऊपर छोटा सा वाइजर आपको मिलेगा और देखने में यार काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। और यहाँ पे आपको एलईडी टेक वाली बैजिंग भी देखने को मिलेगी, टीवीएस की ब्रांडिंग भी देखने को मिलेगी। तो यार टीवीएस एक मानी जानी पहचानी कंपनी है और इसके जो स्कूटर हैं मार्केट में काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहते हैं और हमेशा कोई ना कोई स्कूटर लॉन्च होता ही रहता है। अब इसका फ्रंट पोर्शन अगर आप देखोगे तो कुछ इस टाइप से नज़र आने वाला है, जिसमें आपको सिंगल टोन कलर ही देखने को मिलता है, लेकिन यार कलर ऑप्शन आपको काफ़ी ज़्यादा प्यारा मिलेगा। और फ्रंट में आपको टू ट्वेंटी एम एम की डिस्क ब्रेक ऑफर की जाती है। इग्निशन को मैं ऑफ कर देता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो आगे वाला जो टायर है इसका नाइन्टी बाई नाइन्टी सेक्शन का मिलता है। ट्वेल्व इंच के आपको एलॉय व्हील्स ऑफर किए जाते हैं, टेलीस्कोपिक फोर्क टाइप के आपको सस्पेंशन ऑफर किए जाते हैं। तो फ्रंट में आपको एक बेहतरीन सा लुक मिल जाता है और यहाँ पे आप देख सकते हो स्पेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। जैसे अगर आप कोई सामान लाना वगैरह चाहेंगे ना, जो लेग स्पेस है यहाँ पे आपको बढ़िया मिलता है, क्योंकि आगे छोटे-छोटे जो बॉक्स दिए हैं ना उसमें आप बोतल वगैरह रख सकते हो। तो यहाँ पे स्पेस कवर नहीं किया गया है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया और बिग स्पेस मिलता है। और यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको डिजिटल में ऑफर किया जाता है, जिसमें आपको कई सारे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आपको क्लॉक मिल जाएगा, फ्यूल इंडिकेशन शो करेगा, वॉइस असिस्ट की भी सुविधा है, उसके बाद किलोमीटर, ऑडोमीटर की डिटेल, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। इसके अलावा और भी कई सारे फीचर हैं, जैसे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, कॉल एसएमएस अलर्ट की भी सुविधा है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेगी। दो बटन मिलते हैं जिससे आप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को कंट्रोल कर सकते हो। कंट्रोल मीन्स आप ट्रिप मीटर वगैरह की डिटेल चेक कर सकते हो, क्लॉक वगैरह आप टाइमिंग सेट कर सकते हो, और यहाँ पे high beam, low beam, turn indicator और हॉर्न। तो यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा लाउड हॉर्न मिलेगा इस स्कूटर में। इसके बाद यहाँ पे वॉइस असिस्ट वाला जो स्विच है वो देखने को मिल जाता है। बाकी नीचे पावर स्टार्ट का बटन।
तो यहाँ पे आपको वॉइस असिस्ट वाली जो सुविधा मिलती है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सुविधा यहाँ पे देखने को मिलेगी। बाकी इंस्ट्रूमेंट कंसोल आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बिग साइज का है। और साइड लुक अगर आप देखोगे तो यहाँ पे jupiter zx लिखा हुआ आएगा क्रोम के साथ में, और जो पिलियन वाले फुटरेस्ट है वो आपको फोल्डिंग में ऑफर किए जाते हैं। पावर वगैरह की बात करते हैं तो seven point double eight P S की पावर मिलती है सात हज़ार पाँच सौ आर पी एम पे, और यहाँ पे eight point eight newton metre का टॉर्क मिलता है आपको पाँच हज़ार पाँच सौ आर पी एम पे। तो यहाँ पे पावर फिगर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। सिक्स लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है, एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग की सुविधा मिलती है, टेल लाइट आपको बल्ब वाले मिलते हैं और बल्ब वाले ही इंडिकेटर आपको ऑफर किए जाते हैं। तो यहाँ पे आपको कोई एलईडी का सेटअप नहीं मिलता है और नीचे आपका नंबर प्लेट आ जाएगा और लाइट मिल जाती है, नंबर प्लेट पर रिफ्लेक्ट करेगी। और यहाँ पे जो पीछे वाला टायर है नाइन्टी बाई नाइन्टी सेक्शन का है, ट्वेल्व इंच के यहाँ पे एलॉय व्हील्स ऑफर किए जाते हैं और पीछे में आपको वन थर्टी एम एम का ड्रम ब्रेक मिलता है। एग्जॉस्ट कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलता है। स्कूटर का टोटल वजन 107 किलोग्राम का है, यानी 107 केजी का है। और यहाँ पे आपको 163 mm की ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर की जाती है। तो इंडियन रोड के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट है। पीछे में आपको बैकरेस्ट मिल जाता है, तो यार पिलियन के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। 765 mm की सीट मिल जाती है और डुअल टोन में आपको सीट ऑफर की जाती है। और सीट का जो अंडर का स्टोरेज है वो 21 लीटर का है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा बिग स्पेस मिलता है, जिसमें आप अपना फुल साइज का हेलमेट भी रख सकते हो और कुछ अपने ज़रूरी सामान भी यहाँ पे कैरी कर सकते हो। मुझे ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा पसंद आया कि यहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा सा बिग स्पेस मिलता है। ये चीज़ें मुझे यार खासकर काफ़ी ज़्यादा पसंद आई इस स्कूटर में, क्योंकि यार बहुत सारे स्कूटर ऐसे हैं जहाँ पे आपको इतना स्पेस ऑफर नहीं किया जाता। तो यहाँ पे आपका चैचिस दिख रहा होगा, तो यहाँ पे आप चैचिस जो है उसको जब आप बाइक परचेज करते हो तो यहाँ पे चैचिस का जो ट्रेसिंग किया जाता है। और इसके बाद यहाँ पे एक हुक मिलता है जिसमें आप सामान थोड़ा बहुत कैरी कर पाओगे। यहाँ पे चार्जिंग सपोर्ट भी है, यूएसबी केबल। यहाँ पे एक छोटा सा स्पेस मिलता है जिसमें आप फ़ोन वगैरह रख सकते हो चलाते टाइम, बाइक चार्ज करते टाइम, या फिर बोतल वगैरह भी रख सकते हो। यहाँ पे आपको एक ही चाबी से कई सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि आप सीट ओपन कर सकते हो, लॉक कर सकते हो, अनलॉक कर सकते हो, कई सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलने वाली हैं। ओवरऑल लुक कुछ ऐसा है स्कूटर का। स्कूटर के रियर में आपको three step adjustable type coil spring with hydraulic damper suspension offer किया जाता है, जिसे आप तीन स्टेप तक एडजस्ट कर पाओगे। अब चलिए सुनते हैं इसका एग्जॉस्ट साउंड कि सुनने में कैसा है। On road price है बयासी हज़ार के आसपास। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट जरूर करना, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और ऐसे कंटेंट के लिए आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हो।